जैपूर में कॉंग्रस विदायक रफीक खान पर गुरुवार दोपहर एक व्यक्ति ने हमला कर दिया। विदायक रफीक खान अपने घर से निकल कर विधान सभा जा रहे थे। गारी में बैठते समय भागते हुए आये व्यक्ति ने उनके साथ मारपीट कर दी। सजर्थाना पुलिस ने हमलावर को हिरासत पे ले लिया है। डीसीपी अमित कुमार ने कहा हमलावर की पहचान विकास जाखड के रूप में हुई है। बनी पार्क में जैसिंग हाईवे इस्थित विधायक के घर पर वो भागते हुए आया और रफीक खान को पकड़ कर मारपीट करने पर उतारू हो गया। पुलिस को सूचना मलने के बाद उसे पकड़ लिया गया। हमलावर सी आर पी एफ का पुर्व जवान है। बताय जा रहा है कि इस दोरान यूवक ने विधायक की जादी पर एक मुका भी मारा। वहां मौजूद खान के समर्थकों ने तुरंत पकड़ कर हमलावर की पिटाई कर डाली। जानकारी के अनुसार एक महिला स्वास्त कर्मी का पती विधायक रफीक खान के आवास पर पहुँचा था। वो अपनी समस्या बताना चाहता था लेकिन विधायक के सुनवाई नहीं करने पर वो नाराज हो गया और हमला कर बैठा। R&T Group of Colleges यहां आपको मिलता है वर्ल्ड क्लास इंफरास्ट्रक्टर इन इंडिया। Well-Equipped Science Laboratories, Agriculture की यूनीक सीड लैब भी, Digital Library, Computer Lab with AI Technology, Digital Boards सभी जात्रों के लिए, Online Students के लिए Podcast Room भी अविलिबल है। चितोरगर जिले और MLSU उदापूर का एक मात्र, Accredited College, Courses हैं चिनमें BCA, BCOM, BSC, Bio, Maths, Agriculture, BA, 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 BSC, BA, BSTC, MA, MSC, MCOM बड़े और खुले ground sports के लिए, जहां होती है sports activities, training, personality development, student development activities, seminar और conference facility भी, NCC activities ताकि NCC कैड़िट के रूप में आप भविश्य समार सकें, देश की सेवा कर सकें। ये विजन है R&T and Vivekanan Group of Colleges की चेयर परसन, Dr. Wasim Khan का, तो आज ही चोईन करें R&T and Vivekanan Group of Colleges